हम अंजनी सुत बजरंग बले की कथा सुनाते हैं, पावन कथा सुनाते हैं भाई भरत समान जिन्हें शिरिराम बलाते हैं, हम कथा सुनाते हैं हम अंजनी सुत बजरंग बले की कथा सुनाते हैं, पावन कथा सुनाते हैं भाई भरत समान जिन्ही शिरी राम बोलाती हैं हम कथा सुनाती है ए राम भक्त हनुमां तुम तो हो बड़ी बलवां कोतमरिस ने शाप दिया था माता अंजनी को कहने लगेगी तुम को आरी माता बन जाओ बोली अंजनी रिशी वरी मैं ना होने दोगे अपनी आपको ही गुफा में मैं बंद कर लूँगी किसी पुरुष को देखो ना में होगा एक ऐसे जाई गाई शाप तुम्हारा व्यर थे ऐसे अपनी आपको एक गुफा में उसनी बंद किया छोटा सा एक छिद्र थबस जिसनी से आए हवा हुआ क्या फिर इस से आगे तुम ही बताती है पावन कथा सुनाती है भाई भरत समान जिन ही शिरी राम बोलाती है हम कथा सुनाती है हे राम भक्त हनुआं तुम तो हो बड़ी बलवां हे राम भक्त हनुआं तुम तो हो बड़ी बलवां मोहिनी रोप जो विश्णों जी ने भोले को देख लाया कामवेग फिर भोले जी को रूप देख चड़ाया कामवेग अब भोले जी से रोका ना जाये ब्रम्हा जी ने फिर बत लाया उनको एक उपाये गुफा अंजनी बैथी जिसको गौत मेरी शिकाश्णा कान में उसको डालो विंदू जाकर भोले आ कामवेग ये आपका यू विर्थ न जाएगा गातम रिशिका शाप भी भोले सच हो जाएगा गुफा द्वार पर जाकर भोले अलख जगाती है आवन कथा सुनाती है भाई भरत समार जिने शिर राम बुलाती है हम कथा सुनाती है राम भक्त हनवान तुम तो हो बड़ी बलवान तुम तो हो बड़ी बलवान भोले जी की अलख जो अंजना मा के कान पड़ी बैठी ध्यान लगाकर थी ओ सुनकर होई खड़ी बोली अंजना जो भी मुझे को बाहर लाया ना भंग करना है शापरशी का मैने है धाना कहने लगे भोले है देवी हमें लगे है प्यास पानी पीने से पहले तुम्हें मंत्र देंगे खा अपने कान को इस छेदर के पास मिलाओ तुम बिना दक्षुन किसी का पानी ना पीते है हाई कान में वो फिर अंजनीवा के भीद पढ़ाते हैं आवन कथा सुनाते हैं भाई भरत समान जिनहीं शिरिराम बुलाते हैं हम कथा सुनाते हैं ए राम भक्त हनवान तुम तो हो बड़ी मलवान पे राम भक्त हनवान तुम तो हो बड़ी मलवान बोली अंजनी है जोगी क्या है तुमने किया सची ही होगे अशाप आज जो रिशिगो तम ने दिया कहने लगे हैं अंजनी इसको न समझो तुम शाप ऐसे वैसे ना जोगी हम खुद हैं भोले ना होगा जो ये बालक वो बड़ वीर कहाएगा कौमार भी बंद तुम्हारा ना हो पाएगा रामभब इस लोग कहेंगी और नाम हनुमा मत समझो जो शाप है तुम कोई तो है वरदान भोले नाथ फिर खेलाश पे लोट ही जाती है आवन कदा सुनाती है भाई भरत समान जिन ही शिरी राम बुलाते हैं हम कदा सुनाती है ए राम भक्त हनुमां तुम तो हो बड़ी बलवां पे राम भक्त हनुमां तुम तो हो बड़ी बलवां पोवन के जरिये काल से होकर ये है गर्भ में आए इसलिए तो बजरंगी है पवन वत्र गहलाई किंतु गर्भ में पड़ गई इनको वानर की झाया इसलिए तो वानर जैसा रोप इनोंने पाया बच्पन से ही हुए है तो बड़े वीर बनवां भोले जीने जैसा कहा था नाम रखा हनुमां देखते एक दिन आसमान में लटक रहा फनला उड़कर पहुँच गई बजरंगी ऐसा किया कमां समझ कर फल वो तो सूर को निगले ही जाते हैं आवन कथा सुनाते हैं भाई भरत समान जीनी शिर राम बुलाते हैं हम कथा सुनाते हैं ए राम भक्त हनुमां तुम तो हो बड़ी बलवान ए राम भक्त हनुमां तुम तो हो बड़ी बलवान सूर्य देव को जो निगला तो हो आघोर अंध का सारी स्रिष्टी में मच गई फिर तो बस हाहाकार सारी देवी देवता तो होने लगे व्याकुल हनुमत निगल गई सुरज को समझ के नीठा फर होकी कत्रित वो तो फिर हनुमान के पास है आए बाहर निकार सुर्य देव को वो तो रही समझाए जिति बालक की तरहा ना मान रहे हनुमां क्रोध में भड़कर इंद्र देव ने बजर लिया है ठाप बजर पहार सिहनो मान मुर्षित हो जाती है आवन कथा सुनाती है भाई भरत समान जिनी शिर राम बुलाती है हम कथा सुनाती है ए राम भक्त हनुमां तुम तो हो बड़ी बलवां फिर तो पवन देवताई सुन के जानने हार ये क्या किया इंद्र देव वो हुए क्रोध सेलार छोटी से एक बालक पे कर दिया है वजर पाहा मेरा भी अब क्रोध देख लो तुम और संसार इंद्र देव ने फिर तो दिखाया उनको अपना अक्रोः सब हुए व्याकुल पवन ने लिया बेग को रोः सास भी लेना सबका फिर तो हो गय था दुश्रवार ब्रम्हाजी फिर पवन देव से बोले हाथ पसार हनुमान की वजर देह ब्रम्हाजी बनाते हैं आवन कता सुनाते हैं भाई भरत समान जिनी शिरिराम बुलाते हैं हम कता सनाते हैं भेराम भक्त हनुमान तुम तो हो बड़ी बलवान भेराम भक्त हनुमान तुम तो हो बड़ी बलवान पवन देव ने ब्रम्हाजी के विनती ली हैं मान बच्च देह का ब्रम्हाजी ने दिया उने वरदा सुर्य देव वाहनो मान की मुख से आये बाहर हुआ ओ जाला सबती वोने बोली जय जय का खेलते खेलते फिर वो एक दिन जंगल आते हैं रिशी मुख के पोत्र देख उनको डर जाते हैं उछल कुद फिर उन्हें देख कर करने लगे हनुमान रिशी मुख से करी शिकारत फिर बचो ले आ रिशी मुख के शप से वो बल अपना भुलाते हैं पावन कथा सुनाते हैं भाई भरत समान जिनहीं शिर राम बुलाते हैं हम कथा सुनाते हैं पेराम भक्त हनुमान तुम तो हो बड़ी बलवान पेराम भक्त हनुमान तुम तो हो बड़ी बलवान किश किंधा पर बत पर फिर तो हनुमान आयें वानर राज सुग्रीव ने शिर राम सिह मिलाएं राजा दशरत के घरजन में पुर्शोतम शिरीरां खुशी मनाई नगरी सारी हो रह मंगलगां भोले बाल रूप के दर्शन राम के चाहते हैं इसलिए हनुमान को अपने पास बुलाते हैं बोले तुम वानर बन जाओ और बनू में मदारे बाल रूप शिर राम छवी दोनों देखेंगे प्यारे बन के मदारी अयो ध्या में खेल दिखाते हैं आवन कथा सुनाते हैं भाई भरत समान जीनी शिर राम बुलाते हैं हम कथा सुनाते हैं राम भक्त हनुमान तुम तो हो बड़ी बलवान ते राम भक्त हनुमान तुम तो हो बड़ी बलवान चर्चा छिडिया यो ध्या में एक आया जब मदारी बानर कावो खेल देखाएं देखे नगरी सारी पुर्शोतम शिर राम खेल को देखना चाहते हैं राजा दशरत फिरून को महलों में बुलाते हैं भोले ने फिर बजरंगी संग ऐसा खेल देखाया बोले राम ये वानर तो है मेरे मन को भाया वानर तो रख लोगा बोले राम ये ले की खेल दिखा करके भोले कर गए है प्रस्था माने ना शिर राम तो लेकिन रूठ ही जाती हैं आवन कथा सनाती हैं भाई भरत समान जिन ही शिर राम बुलाते हैं हम कथा सनाती हैं ए राम भक्त हनमान तुम तो हो बड़ी बलवान ए राम भक्त हनमान तुम तो हो बड़ी बलवान राजा दश्रत ने फिर तो है वानर कई मांगाई माने ना शिर राम वही वो बानर लेना चाहिए अपनी मंत्री को राजन ने खोजन को भेजा खोजत खोजत आये मंत्री परबत कश गिन्धा वानर राज सुग्रीवन आकर उनको शीष जोकाया बुला लिया हनमान उनकी संग में आयो धपठाया भक्त और भगवान का तु ऐसा हो आमिलन फिर बूले शिर राम हम ये लीला रहे दिखाओ अब तुम जाओ हनुमान वनवास को आते हम आवन कदा सुनाते हैं भाई भरत समान जिनी शिर राम बुलाते हैं हम कदा सुनाते हैं ए राम भक्त हनुमान तुम तो हो बड़ी बलवान ए राम भक्त हनुमान तुम तो हो बड़ी बलवान चोदा वरश को शिरी राम जब आई हैं वनवास बलिवध करके सुग्रिव फिर उससे क्यमित्रता सीता मा की खोज में निकली सबवानर सीना लंका जाने के लिए हनुमान को है चुना शिरी राम की आग्या लेकर ऐसी भरी ओडारी सोजो जनका सागर लांगा और लंकिनी मारी सिया मात की पास में जाकर उनको की आनमन बाग उजाडा और अक्षे का करती अकाम तमान सोने की लंका कुजला की राख बनाते हैं आवन कथा सुनाते हैं भाई भरत समान जिन ही शिरी राम बोलाते हैं हम कथा सुनाते हैं ते राम भक्त हनवान तुम तो हो बड़ी बलवान ते राम भक्त हनवान तुम तो हो बड़ी बलवान बना के से तो फिर करती हैं लंका नगरी चड़ाई डटे रहे शिरी राम के संग में जब भी मसीबत आई अपनी गदा से जाने कितने दानों मारे हैं शिरी राम के बोल रहे मुख से जयकारे हैं लखन लाल और मेघनाथ में योध हुआ भारी मेघनाथ ने जब लक्ष्मन को शक्ती थी मारी सूर्योद ऐसे पहले जाकर संजीवन लाएं भरत समान श्री राम प्रभू ने भाई बत लाएं राम प्रभू तुम्हे खुश हो करके गले लगाती हैं पावन कथा सुनाती हैं भाई भरत समान जिन्हें श्री राम बुलाती हैं हम कथा सुनाती हैं ए राम भक्त हनुमान तुम तो हो बड़ी बलवान ए राम भक्त हनुमान तुम तो हो बड़ी बलवान लंका विजय कर लोट सभी जब अयो ध्याती हैं श्री राम ने सबको ही उपहार भिवाटे हैं मोती की माला हिस्से में आपके आई हैं तोड मोतियों की माला दातों तले चबाई लंका पती विवीशन ने फिर कह दी ऐसी बात तोड़ी मोती माला आखिर है वानर की जा इतने कीमती मोती तुमने क्यों विखडाए हैं क्या अज़ दे में तेरे भी शिर राम समाए हैं भाड के सीना सी आराम का दर्स कराते हैं आवन कथा सनाती हैं भाई भरत समान जिनी शिर राम बुलाते हैं हम कथा सुनाती हैं भे राम भक्त हनमान तुम तो हो बड़ी बलवान वीरों की है वीर ये अपनी महावीर हनमान राम भक्त हैं बड़ी निराले गुण और बल की खाँ शिरी राम की आक्या का सद पालन है करेतें भूत प्रेत और दुर्जन दुष्ट नाम से डरतें हे बच रंग बली रखना हम पे ग्रिपागी छाया जोती ने फिर सुमिर शारदा तेरा ही गुन गाया हनस राज रिलहन ने बनाया सोनो टिक चैनाई सुने का जो भी इस गाथा को होगी काम सफल फोज सुरेश संगल आखों भक्त शीष जुकाती है पावन कथा सुनाती है भाई भरत समान जिने शिरी राम बुलाती है हम कथा सुनाती है राम भक्त हनुमान तुम तो हो बड़ी मलवान